नमस्कार दोस्तों, हाजिर हो चुके हैं आपके सामने एक बार फिर से। और आप सभी को पता है कि IPL खत्म होने के बाद भारतीय टीम को खेलना है WTC का FINAL, जिसके लिए लगभग आधी से ज़्यादा भारतीय टीम जो है वो जा चुकी है और कुछ खिलाड़ी बचे हुए हैं IPL FINAL खेलने के बाद वो इंग्लैंड ट्रेवल करेंगे और WTC का FINAL खेलेंगे। लेकिन आपको मैं एक बात अगर कहूं तो कहीं ना कहीं चुभेगी ज़रूर, और मैं आपको ये बोलूं कि भारतीय टीम WTC का FINAL हारेगी। तो अब मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं, उसके पीछे क्या वजह है, उसके बारे में आपको बताने वाला हूं, तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। दरअसल इस WTC FINAL के ऑन फील्ड अंपायर्स का ऐलान हो चुका है और इनफैक्ट थर्ड अंपायर्स का भी ऐलान हो चुका है कि कौन-कौन से अंपायर इस WTC FINAL में अंपायरिंग करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको ऑन फील्ड अंपायर्स के बारे में बताता हूं, जहां पर क्रिस गैफनी और रिचर्ड इलिंगवर्थ ये दोनों अंपायर होने वाले हैं ऑन फील्ड अंपायर इस WTC FINAL के लिए। वहीं रिचर्ड इलिंगवर्थ की बात करें तो रिचर्ड इलिंगवर्थ 2021 के WTC FINAL में भी ऑन फील्ड अंपायर थे। वहीं थर्ड अंपायर की मैं बात करूं और जिसका नाम अब मैं लेने जा रहा हूं तो आपके कान खड़े जरूर हो जाएंगे, थर्ड अंपायर हैं रिचर्ड कैटलबरा। जी हां, ये वही अंपायर हैं और इनका भारतीय टीम से काफ़ी नाता रहा है, वो मैं आपको बताऊंगा। और चौथे अंपायर की बात करें तो चौथे अंपायर हैं श्रीलंका के कुमार धर्मसेना। अब रिचर्ड इलिंगवर्थ के बारे में बात करते हैं तो रिचर्ड वही अंपायर हैं और ये अंपायर जब जब भारतीय टीम के नॉकआउट मुकाबले में रहा है तब तब भारतीय टीम को हार का सामना करना पड़ा है। अब आपको मैं बताता हूं कि रिचर्ड कब कब भारतीय टीम के नॉकआउट मैचेस में ऑन फील्ड अंपायर थे और जब जब भारतीय टीम ये मुकाबला हारी है। 2014 का जो वर्ल्ड कप टी ट्वेंटी FINAL था वहां पर Richard Kettleborough on field umpire थे। उसके बाद आ जाते हैं 2017 पर। 2017 चैंपियंस ट्रॉफी जब FINAL था वहां पर भी इंडियन टीम पाकिस्तान के खिलाफ खेल रही थी और वहां पर भी ऑन फील्ड अंपायर थे रिचर्ड कैटलबरा। अब आ जाते हैं 2019 के वर्ल्ड कप सेमीफाइनल पे और वहां पर भी on field umpire Richard Kettleborough ही थे। तो तीन बार रिचर्ड कैटलबरा जो हैं वो भारतीय टीम के ऑन फील्ड अंपायर रहे हैं जब इंडियन टीम नॉकआउट मुकाबला खेल रही थी और जहां पर TEAM INDIA को हार का सामना करना पड़ा था। वहीं 2021 का जो WTC FINAL था वहां पर भी रिचर्ड कैटलबरा जो हैं वो टीवी अंपायर थे और इस बार भी रिचर्ड कैटलबरा जो हैं वो टीवी अंपायर हैं। लेकिन जब जब रिचर्ड कैटलबरा ने TEAM INDIA के मुकाबलों में अंपायरिंग की है, खास तौर पर नॉकआउट्स मुकाबलों में, तब तब भारतीय टीम को उन मैचेस में हार का सामना करने को मिला है। और इसीलिए हम आपको बोल रहे हैं कि शायद WTC FINAL में TEAM INDIA हार सकती है। अब हार का रीजन जो है वो TEAM INDIA का खराब खेलना नहीं है, वहां पर रिचर्ड कैटलबरा क्योंकि अंपायरिंग में होंगे इसीलिए हम आपको बोल रहे हैं कि TEAM INDIA जो है WTC का FINAL हारती है। लेकिन देखते हैं कि कैटलबरा के होने से क्या इंडियन टीम हार जाएगी या नहीं हारेगी, या अपना जो इतिहास है वो रिचर्ड कैटलबरा के सामने TEAM INDIA बदलेगी। तो फिलहाल इस खास रिपोर्ट में इतना ही, और आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि आपको रिचर्ड कैटलब्रा की अंपायरिंग कैसी लगती है। साथ ही साथ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और चैनल को अभी तक आप लोगों ने Subscribe नहीं किया है तो चैनल को Subscribe करना मत भूलिएगा। जय हिंद, जय भारत।